अब जानते हैं Lessons From COVID. अब ऐसा है कि एक, एक परेशानी कभी हमने नहीं सोची थी कि कोविड जैसी कोई दिक्कत आ सकती, कभी नहीं सोची थी कि कोविड जैसा कुछ आएगा, घर के अंदर बंद हो जाएंगे, तीन तीन महीने का लॉकडाउन रहेगा और बस बाहर ही नहीं निकल पाएंगे, ठीक, ये हमने कभी सोचा ही नहीं था। पर क्या आने वाले समय में क्या होगा, इसको हम, इसका कोई आइडिया है हमें? नहीं। देखो, एक चीज हमेशा ध्यान रखना जीवन में कि खुद गलतियां करके सीखना इतना बड़ा हमारा जीवन नहीं, दूसरों की गलतियों से या इतिहास में हुई गलतियों से हम सीख सकते। तो अगली बार अगर कोई पेंडेमिक आए, मेरे मतलब मैं बोलूं कि ना हो ऐसा, है ना, कभी ऐसा ना हो, पर कभी अगर आ गया पेंडेमिक तो उस समय पे हमें COVID 19 से लेसन लेने, कोविड से लेसन लेने। सबसे पहला तो हमें क्या ध्यान देना है कि हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर में हमें इन्वेस्ट करना है। कितना बड़ा इशू आया, हेलो हेलो तान्या, कितना बड़ा इशू आया हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में। आप ये चीज देखिए कि जब हम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, हमारे यहाँ पे ये जो वेंटिलेटर्स थे ये कम हो गए, बेड्स कम हो गए, लोगों का उपचार ढंग से नहीं हो रहा था, जो वीआईपी थे उनको भी सीट जो है बड़ी मुश्किल से मिल रही थी, कई लोगों ने ऐसे ही दम तोड़ दिया because of की ऑक्सीजन नहीं है। और वो समय क्या था साहब, उस समय पे कोई नहीं पूछ रहा था कौन हिंदू कौन मुसलमान, ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है, सब ऑक्सीजन के पीछे पागल थे। तब किसी ने नहीं पूछा कि खाना देने वाला हिंदू है कि मुसलमान। तो ऐसा समय जो है कोविड हमारे लिए लेके आया था, ये चीज है। तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने देखा बहुत कमी है, इसके अलग-अलग एग्जाम्पल आपको मैं दे सकता हूँ, ठीक है। हर एक चीज में कमी थी, हमारे पास मेडिकेशंस कम थे, बेड्स कम थे, हॉस्पिटल्स कम थे, डॉक्टर्स कम थे, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा बहुत ज्यादा नीचे जा चुका था। Need for national health care services regulatory authority, एक नेशनल अथॉरिटी बनाई जाए जो इस चीज पे ध्यान दे कि आगे क्या किया जाए, ठीक है, आने वाले समय पे हमें क्या करना चाहिए, हमारा क्या आगे का वे फॉरवर्ड होना चाहिए। एक जब सेंट्रल अथॉरिटी होती है, एक डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, काम करता है। तो ऐसा कोई organisation, need of more doctors, paramedics and hospitals. Doctor साहब उस समय पे बहुत तगड़ा काम किया, ठीक है, बहुत तगड़ा काम किया, ऐसा हम किसी से सोच नहीं सकते। लोग फर्स्ट वेव की आपको बात बताता हूं, लोग पड़ोसी के यहाँ जाने से डरते थे, ऐसे मतलब बोलते हैं ना कि दीवार के उस पार बात करने से डरते थे कि मालूम नहीं क्या आ जाए। मेरे पिताजी जो दूध की थैली आती थी उसको भी सैनिटाइजर लगाते थे, तो एक बार तो हमने सैनिटाइजर वाली चाय पी थी, है ना। तो इस तरीके का माहौल था कि पूरा उसको सैनिटाइजर में मिर्ची लेके आए थे, मिर्ची मिर्ची बोले कि साबुन के पानी में भिगो। अरे पिताजी क्या करवाओगे आप, साबुन के पानी में मिर्ची भिगो दी, फिर उस मिर्ची को धो के हमने खाया। तो ऐसा भय था फर्स्ट वेव के अंदर, लग ऐसा रहा था कि सब लोग मर जाएंगे, पर डॉक्टर्स ने बहुत ज्यादा मदद करी। अल्टीमेटली डॉक्टर्स जो हैं उनकी भी संख्या बहुत कम रही, बहुत कम रही। डॉक्टर्स इन जनरल हमारे यहाँ पे बहुत कम है, जिन्हें बढ़ाना पड़ेगा। Revamp primary health centres, primary health centres जो हैं उनको हमें बेहतर करना पड़ेगा। देखो सबसे पहले ऐसा नहीं होता कि डायरेक्ट आप एम्स पहुंच जाओ, ठीक है, ऐसा नहीं होता कि आपको जो बेस स्ट्रक्चर पे एकदम जीरो लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे, वो जब इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होगा तब आपके लिए ज्यादा जो है चीजें बेहतर रहेंगी। ऐसा समझ के चलिए इसको कि ये अगर बेस्ट क्वालिटी वाला एकदम बड़ा अस्पताल है तो यहाँ भी तो हमें सुविधा प्रोवाइड करानी पड़ेगी। ये जब ग्राउंड लेवल है, बेस लेवल है, ये खराब चलेगा तो काम ढंग से नहीं हो पाएगा। ग्राउंड लेवल पे काम करना जरूरी है। ये हर एक चीज पे इंप्लाई करता है, चाहे आपको इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना हो, चाहे हेल्थ का डेवलपमेंट करना हो, एजुकेशन का डेवलपमेंट करना हो, या फिर पॉलिटिकल डेमोक्रेसी का डेवलपमेंट करना हो। Next, strategical reserve of critical medicine. देखो इंडिया जो है ना, India is pharmacy for third world. एक जिम्मेदारी आ जाती है, जैसे कि कुछ स्टूडेंट्स हैं जो मुझे बोलते हैं कि सर हम आपके करंट अफेयर्स के लेक्चर पे रिलाई करते हैं टोटली करंट अफेयर्स के लिए, है ना। ऐसा मेरे को एक दो स्टूडेंट्स ने बोला। अभी ऐसा नहीं है कि मैं कोई बहुत बढ़िया पढ़ाता हूँ या बहुत कुछ, मैं एक टीचर हूँ, एक शिक्षक हूँ, पढ़ा रहा हूँ, बट एक चीज है कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि आने वाले लेक्चर में भी मैं और बेहतर कुछ मेरे स्टूडेंट्स को दूं, राइट। वैसे ही जब हम थर्ड वर्ल्ड की फार्मेसी है, जो गरीब देश हमारी तरफ देखते हैं कि हमको कौन देगा दवाइयां, तो दवाइयां इंडिया देगी, ठीक है, तब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। तो दो चीजें हैं, हमारी इंटरनल डिमांड तो है ही है, 142 करोड़ की पॉपुलेशन, उसी के साथ साथ बाहर वाले लोग भी हमारी तरफ देख रहे हैं। अब ऐसा नहीं है ना कि उनको मरने देंगे हम, ये चीज। फिर बात आती है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। ये बायोटेक्नोलॉजी पे काम करने की जरूरत है और इसको थोड़ा सा ब्रॉडर वे में देखिएगा। जब मैं इंटरनल सिक्योरिटी पढ़ा रहा था तभी भी मैंने स्टूडेंट्स को ये चीज बोली थी कि आने वाले समय में युद्ध जो है वो अलग तरीके से बदलेगा, है ना। पहले जैसे शूरवीर थोड़ी है हमारे यहाँ पे, अब तो हमें कुत्ता दौड़ा ले रहा है, पहले जैसे थोड़ी कोई शूरवीर हमारे यहाँ पे रहे हैं अब। तो ये चीज आपको समझने जैसी है कि अब जो अटैक होगा वो बहुत ही अलग तरीके से होगा। तो इसके लिए ये जो बायोटेक्नोलॉजी है इस फील्ड में हमें काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम बेहतर तरीके से काम कर पाए। ये चीज समझ आई कि हमने क्या-क्या सीखा कोविड से। लिस्ट बहुत लंबी हो सकती है, लिस्ट चलती जाएगी चलती जाएगी, पर ये जो है ये मेजर चीजें जो मुझे लगी मैंने आपके सामने रखा। यहां तक कोई डाउट?